Hello dear children, today is your Englishwriting and reading test. हम लोग का फाइनल एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया है। तो आज आप लोगों को क्या करना है, सुंदर से राइटिंग लिखना है, ठीक है। और आपको अपना वे ऑफ राइटिंग का पूरा प्रॉपर यूज़ करना है। तो सबसे पहले ये हेडिंग आपके मम्मी पापा लिख सकते हैं, यहाँ डेट लिख देंगे और सुंदर से Finalexam2021english writing and reading ये आपके पेरेंट्स लिख सकते हैं। और उसके बाद जो भी मैं यहाँ वर्ड्स दी हूँ उसको आपको सुंदर से फिंगर गैप लेकर, टू फिंगर्स का गैप लेकर सुंदर से राइटिंग लिखना है। आगे पीछे जैसे मैं लिखी हूँ सेम टू सेम होना चाहिए, ठीक है। Apple, bat, big, cow, door, fish, green, hen, jet, kite, lion, pen, red, zebra. तो ठीक है, जब ये आप सुंदर से अपने राइटिंग को लिख लीजिएगा, उसके बाद नीचे यहाँ नेम एंड क्लास लिखिएगा और इसका फ़ोटो मुझे सेंड कीजिएगा। और जब वे ऑफ राइटिंग आप लिखिएगा तो जो लंबा वाला ऊपर से लंबा खींचना है उसको पूरा एल छोटा नहीं होना चाहिए, एल पूरा लंबा होना चाहिए। टी को भी एकदम ऊपर से लेना है, सिर्फ अपर लाइन टच नहीं होना है, ठीक है। जो नीचे जाता है वो पूरा सुंदर से आपको नीचे टर्न लेना है। तो ये राइटिंग है, तो इसलिए आपको एकदम सुंदर से पेंसिल को शार्प कर लेना है, उसके बाद ही लिखना है। और इसी का आपको reading भी भेजना है। तो आप इसको कैसे रीड कीजिएगा, ऑडियो में आपको रीड करके भेजना है। आप अपने कॉपी को सामने रख के रीड कीजिएगा। A P P L E apple, B A T bat, B I G big, C O W cow, D O O R door या डबल ओ आर डोर। उसी तरह से पूरा ये ज़बरा तक आपको क्या करना है, रीड करना है और उसका ऑडियो मुझे सेंड करना है। So children, all the best.